जाए के न पड़े बाजार से।
सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बोल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan Tech Support YouTube channel. So दोस्तों, क्या आप भी fl studio mobile से सॉन्ग को रिमिक्स करना चाहते हैं? और अगर चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि fl studio mobile से सॉन्ग को रिमिक्स कैसे करते हैं। दोस्तों song remix करने से पहले उसका जो है बीपीएम को चेक करना पड़ता है और उसका जो बीट है वो मैच कराना पड़ता है, ठीक है, तभी जो है आप किसी भी सॉन्ग को रिमिक्स कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि सॉन्ग का जो बीपीएम है उसको परफेक्टली कैसे चेक करना है और उसका जो बीट है दोस्तों उसको कैसे आसानी से मैच कराना होगा। तो दोस्तों सारा कुछ बताना इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे fl studio mobile से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं।
सो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। और दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे पहले एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ कि जिस भी सॉन्ग का बीट पैटर्न को मैच कराना चाहते हैं सबसे पहले उस सॉन्ग को आपको बीपीएम को चेक करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं एक सॉन्ग ले लेता हूँ जिसका बीपीएम को यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ये सॉन्ग है और इसी सॉन्ग का हम बीपीएम को यहाँ पे चेक करने वाले हैं। तो इस पर हम होल्ड क्लिक करते हैं, उसके बाद मोर पे जाते हैं। मोर पे जाने के बाद यहाँ पे हम शेयर पे क्लिक करेंगे और उस एप्लीकेशन के अंदर इसको शेयर करेंगे जिस एप्लीकेशन से जो है इसका परफेक्ट बीपीएम को हम पता करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं शेयर पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों वो एप्लीकेशन ये है जिसका नाम है म्यूजिक स्पीड चेंजर है और इसी के अंदर जो है मैं उस सॉन्ग को शेयर करूँगा और यही है जो कि एकदम परफेक्ट बीपीएम पता करता है और बहुत ही अच्छा से ये वर्क करता है और बहुत ही अच्छा ये बीपीएम भी बताता है, ठीक है। तो हम जब भी मैं सॉन्ग कोई रिमिक्स करता हूँ तो इसी एप्लीकेशन से मैं उस सॉन्ग का जो है बीपीएम को चेक करता हूँ। तो चलिए हम यहाँ से चेक करते हैं। यहाँ पे मैं शेयर पे क्लिक किया और यहाँ पे फाइनली आ चुका हूँ। उसके बाद यहाँ पे हम प्ले पे क्लिक करेंगे और देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये प्ले हो चुका है। उसके बाद इसके नीचे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे स्क्रॉल नीचे करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो रियल बीपीएम है दोस्तों वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इसका जो रियल बीपीएम है दोस्तों वो है 120। तो इसी बीपीएम को हम सेट करेंगे fl studio mobile के अंदर और जो है हम बीट को मैच कराएंगे और थोड़ा सा मैं पैटर्न के साथ भी आपको प्ले करके सुना दूंगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से ओपन करते हैं अपने fl studio mobile को। तो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूँ अपने fl studio mobile के अंदर और दोस्तों यहाँ पे मैं एक पैटर्न को भी बना के रखा हूँ ताकि आप लोग को जो है पैटर्न के साथ सुनाऊँ, ताकि आप लोग को यकीन हो सके कि बीट को कैसे मैच कराया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम उस सॉन्ग को ले लेते हैं जिस सॉन्ग को हम बीट को मैच कराने वाले हैं और पैटर्न के साथ भी हम प्ले करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ से क्लिक करते हैं प्लस पे और प्लस पे जाने के बाद यहाँ पे हम ऑडियो क्लिप पे जाते हैं। ऑडियो क्लिप पे जाने के बाद यहाँ पे माई फाइल्स पे जाते हैं और उसके बाद यहाँ पे माई सैंपल और उस सॉन्ग को ले लेते हैं, ठीक है। वो सॉन्ग दोस्तों यहाँ पे आ चुका है और इस सॉन्ग का जो है कलर हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं ताकि मुझे भी समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस कलर चेंज कर लिया हूँ। उसके बाद आपको करना क्या होगा, सबसे पहले तो उस सॉन्ग का बीपीएम को यहाँ पे सेट करना होगा। यहाँ पे जब आप देखेंगे तो 140 पहले से सेट किया हुआ रहेगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करके और जो भी इस सॉन्ग का बीपीएम है उसे यहाँ पे सेट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं 120 कर लेता हूँ। उसके बाद 120 करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जो है जूम कर लेना है। जूम करने के बाद दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा पार्ट आपको दिख रहा है इसको आपको सिंपली कट कर लेना है, ठीक है। ये जो यहाँ पे सॉन्ग स्टार्ट हो रहा है और ये इतना जो एक्स्ट्रा पार्ट है दोस्तों इसको कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे देख सकते हैं यहाँ पे एक बिंदु आ चुका है, तो इसको आपको इस तरह से खींच लेना है, ठीक है। ये कट चुका है। उसके बाद आपको करना क्या है, इसको जो है उठा के एकदम स्टार्टिंग पॉइंट पे लेके आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इसको प्ले करना है, उसके बाद सुनना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों इसको जो है म्यूजिक को बंद कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सॉन्ग को सिर्फ प्ले करता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार प्ले करते हैं, ठीक है। ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से, ठीक है। ये इसका जो मेन बीट पैटर्न है दोस्तों वो ये वाला है, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे छः नंबर पे लेके जाएंगे, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो बीट है दोस्तों वो यहाँ पे गिर रहा है और यहाँ पे पाँच नंबर है और यहाँ पे छः नंबर। तो यहाँ पे हम इसको उठा के यहाँ पे छः नंबर पे लेके आएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्या करेंगे, उसके लिए यहाँ पे आपको कॉर्नर में देखेंगे तो एक सी का आइकन दिखेगा, ठीक है। तो सिंपली इस पर आपको टच कर लेना है और उसके बाद इसको खींच लेना पीछे की तरफ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करना है अच्छे से और इसको एकदम ये जो लाइनिंग है, ये जो ब्लैक वाला लाइनिंग है दोस्तों, मैं इसको सबसे पहले तो ये दोनों को कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद इसको डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ओ भगवान, ये क्या हो रहा है, ये यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहीं से इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं और उसके बाद बताते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे मैं एक बार फिर से प्ले करता हूँ, उसके बाद सुनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे छः नंबर पे आ चुका है। उसके बाद आपको ये जो लाइनिंग है दोस्तों, ये लाइनिंग को आपको अच्छे से देखना है। ये जो ब्लैक वाले लाइन है इसके अंदर ही आपको जो है बीट गिरना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अच्छे से जूम कर लेना है और इसको मैच कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे मैं अच्छे से जूम कर लिया हूँ और यहाँ पे मैं बीट को मैच कराता हूँ। और उसके अलावा एक चीज़ और नोटिस करना है यहाँ पे, उसके अलावा यहाँ पे और भी जो बीट दोस्तों यहाँ पे फोर स्टेप, उसको भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये सब चीज़ों को ध्यान देते हुए यहाँ पे सेट करना है। तो यहाँ से मैं सेट करता हूँ बीच से, ठीक है। यहाँ पे मैं आके सात नंबर से इसको हम जूम करते हैं और जूम करने के बाद क्योंकि यहाँ पे एकदम क्लियर दिख रहा है, ठीक है, तो यहाँ से हम यहाँ पे सेट करते हैं। ये यहाँ पे फाइनली हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे ये फाइनली सेट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं आपको छः नंबर से प्ले करता हूँ और सुनाता हूँ, ठीक है, ये फाइनली हो चुका है। उसके बाद जो मैं पैटर्न को कॉपी किया था उसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और पेस्ट करने के बाद इसको जो है हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसका जो सॉन्ग चल रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि जैसे कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट पे आएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्टार्ट हो रहा है सॉन्ग वो हो रहा है यहाँ से, ये जो बीट है यहाँ से। तो इस ये जो बीट है दोस्तों इसको जो है यहाँ पे आपको जो है इसके सामने से यहाँ पे ये जो लाइनिंग है इसके साथ यहाँ पे आपको जो है लाना होगा, ठीक है। ये जो लाइनिंग है ये दोनों को यहाँ पे आपको बीच में सेट कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ से ये सॉन्ग स्टार्ट होगा, ठीक है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ पीछे की तरफ और यहाँ पे मैं ये जो पैटर्न है उसके साथ मैं यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है। इसको फिर से कॉपी कर लेता हूँ और ये जो सॉन्ग है इसको थोड़ा सा मास्टरिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ इस पर और सॉन्ग के पे यहाँ पे थोड़ा सा मास्टरिंग कर लेते हैं ताकि आप लोगों को अच्छा सुनाई दे। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ और उसके साथ यहाँ पे मैं सॉन्ग के साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि कितना अच्छा परफेक्ट ये मैच हुआ है। तो दो चीज़ को आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। पहले स्टार्टिंग का जो पॉइंट है मैं आपको फिर से दिखाऊंगा और यहाँ पे मैं फिर से आपको दिखा के फिर से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा आपको लंबा यहाँ पे हो सकता है लेकिन यहाँ पे पूरा जानकारी आपको मिलने वाला है। तो चलिए मैं यहाँ से थोड़ा सा प्ले करता हूँ, सुनते हैं।
के न परे बाजार हो जाए के न
यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ ये अठारह नंबर से, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो मेन बीट है वो पैटर्न स्टार्ट हो रहा है और इसको हम यहाँ पे इनेबल करते हैं और चलिए हम यहाँ पे सुनते हैं,
जाए के न परे बाजार से लियावे।
ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे एकदम परफेक्ट मैच हो चुका है,
जाए के न परे बाजार से लिया।
ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा हम सॉन्ग को और भी मास्टरिंग करते हैं तभी ये अच्छा क्वालिटी देता है। लेकिन यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी आपको दिखाने के चक्कर में यहाँ पे मैं इतना थोड़ा सा मैं कम जो है इसका मास्टरिंग किया हूँ, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है इसका बीट जो है परफेक्ट मैच हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो चीज़ ये है कि जहाँ से ये इसका जो मेन स्टार्ट होता है, जैसे कि ये यहाँ से हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे हो रहा है, तो यहाँ पे जो है अच्छे से आपको मैच कराना होगा ये सब चीज़ों को। ये जो आपको आइकन दिख रहा है मैं आपको फिर से यहाँ पे डिलीट करके दिखा देता हूँ। ये जो यहाँ पे लाइनिंग दिख रहा है इस लाइनिंग को आपको अच्छे से जो है बीट बाय बीट मैच कराना होगा, ठीक है। ये अगर आप मैच कराना सीख गए, ये चीज़ आपको देख के अच्छे से मैच कराना, ये आप मैच कराना सीख गए तो आप किसी भी सॉन्ग को आसानी से रिमिक्स कर पाएंगे। और दूसरा ये है कि आपको स्टार्टिंग जहाँ से सॉन्ग स्टार्ट होता है, जैसे कि यहाँ से हो रहा है, ठीक है, यहाँ से हो रहा है, तो ये चीज़ों को आपको किसी एक नंबर पर ला के सेट कर देना है। और सेट करने के बाद ये आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि ये परफेक्टली यहाँ पे मैच हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पे पैटर्न बना के और उसको चेक करना है, थोड़ा बहुत इधर उधर रहे तो आप पैटर्न के साथ इधर उधर सॉन्ग को करके आप एडजस्ट करके अच्छे से रिमिक्सिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए, पसंद आए तो लाइक करें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे fl studio mobile से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।